तो दोस्तो आज का टूर है अपना जोतिस्वर टेंपल परम हनसी गंगा आसरम के नाम से भी जानते हैं जो कि गोटे गाउं से 13 किलोमेटर दूर है जबलपूर से लगभाग 80 किलोमेटर दूर है हम बाई रूट जा रहे हैं आप चाहो तो गोटे गाउं तक ट्रेन से जा सकत हैं और मंदर के बारे में आपने सुना होगा संकराचारी जी के बारे में भी सुना होगा तो इनके द्वारा ये सहपुरा को क्रॉस करते हैं जासी काट अपने को मिलता है जो कि मादर मौहार्ण की से चेपबा के दरसों लगा देटा है ए और ए झाल यह मंदिर जो है एक छोटे से पहाड में है जिसको टेकरी भी कहते हैं मंदिर करीब 225 फीट उचा है जिसको तयार करने में 17 साल लगे थे इस मंदिर का जो निर्माण कारी है वो 1965 में प्रारंब हुआ था और 1985 में इसमें देवी देवताओं की पहली मूर्ती रखे गई थे इसको आप सभी इस नाम राज राजेश्वरी त्रिपुर सुन्दरी मंदिर के नाम से जानते हैं मातारानी राज राजेश्वरी की प्राण प्रतिष्ठा उन्निस सो पचासी म है और दक्षण भारती सेली को दर्शाता है तक्षण भारती सेली में बना हुआ है आप इसके चत देखें दीवाल देखें बहुत ही सुन्दर है और इसमें से बहुत चोटे-चोटे कलश लगे हुए हैं जिनमें से एक सोने का कलश है लगभग 64 प्रतिमाय है जो कि पत्थ कि यंदी खाई देंगे कि यंदी खाई देंगे हैं जो कि यंदी खाई देंगे हैं जो कि यंदी खाई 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 हैं जो जोटी सोर धाम से मात्र पांच किलोमेटर दूर बगाजपुर में स्री स्री बाबा स्री का रवास्रम हो यह समाधी इस्तल है बाबाजी का इन्हों ने अपनी समाधी अंतिम समय अंतिम सासे यहीं पेली जिसका जो द्रश है अद्यूती है आप इसको देखेंगे तो आपको बिल्कुल अम्रत्सर के स्वाण मंदर की जहलक इसमें दिखाए देगी सिम मंदिर है यहां पे स्री गडेश मंदर है अगरंदावन की छटा आपको दिखाए देगी गुवर्धन परवत उठाये हुए अपने को बागे भी हारी लाल कृष्ण का नहीं आजी दिखाए देगा दालाब के बीच में लो मंदिर समाधी इसकल है बिल्कुल अम्रत्सर चूरा हिव जाँ कसेने लाल कषा आपको आपको दmotion समाव इसको समार कामधी ःव ऑलत्सरारा कसाव नहीं बादोत這一